अगर आप लोग दैनिक भास्कर न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे तो आप सभी को मालूम ही होगा कि दैनिक भास्कर की तरफ से एक प्रतियोगिता चलाई जा रही है और जिसमें आप देखते हैं कि डेली आपको तीन क्वेश्चंस दिए जाते हैं, तीन प्रश्न दिए जाते हैं और उनके आंसर आप लोगों को देने होते हैं और इसमें आप लोग भी भाग ले सकते हैं और आप भी कुछ इनाम के रूप में पा सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें भाग किस तरह से लेंगे ये जान लीजिए, उसके बाद आज के जो क्वेश्चंस हैं उनके आंसर भी आपको बता दूंगा। ये आप देखिए कि आपको सबसे पहले क्या करना होगा, अपने मोबाइल नंबर से, यानी कि अपने मोबाइल नंबर से इस नंबर पर मिस्ड कॉल देनी होगी, nine one nine zero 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 seven two, नौ एक नौ शून्य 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 सात दो, यानी कि पांच बार शून्य है बीच में, याद रखिएगा। और इस नंबर पर जैसे ही आप लोग मिस कॉल देंगे तो क्या होगा कि आपके नंबर पर एक एसएमएस आएगा, मैसेज आएगा, मैसेज में एक लिंक दी गई होगी और जैसे ही उस लिंक पर आप लोग क्लिक करेंगे आपके सामने एक होम पेज खुल जाएगा और आप देखिए नॉर्मल जानकारी वहाँ भरनी होगी आपको, जैसे आपका जीमेल हो गया, आपका नाम हो गया, आपकी उम्र हो गई, आपका शहर हो गया, आराम से आप लोग भर लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आप देख देखिए क्वेश्चंस आपके सामने दिए होंगे। इंडिया की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? आप सभी जानते हैं कि भारत, इंडिया, ये शब्द हमारे देश के नाम ही तो है। तो आप देखेंगे कि भरत चक्रवर्ती, हिंदुस्तान या सिंधु शब्द से, तो आप देखेंगे कि सिंधु शब्द से सी ऑप्शन होगा। वैसे आपको मालूम होगा कि भारत को कई नामों से आप लोग जानते हैं। आप देखिए जम्मू द्वीप भी कहते हैं, भारत खंड कहते हैं, हिमवर्ष, अंजना, अंजनावरस, भारतवर्ष, आर्यावर्त, हिंद, हिंदुस्तान और इंडिया। तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे, सिंधु शब्द से। किस राज्य की सीमाएं नेपाल, भूटान एवं चाइना से यानी कि चीन से मिलती हैं? मेघालय, सिक्किम और पश्चिम बंगाल। बताइए। तो आप देखेंगे किसकी मिलती है, इसमें होगा आपका सिक्किम। अगर आप लोगों ने भारत का मैप देखा होगा तो देखिए ये सिक्किम है और इसकी राजधानी आप देखेंगे गंगटोक हो गई और इसकी सीमा आप देखिए नेपाल से लग रही है, चाइना से लग रही है और भूटान से लग रही है। तो इसके बारे में ज़रूर याद रखिएगा ये।
और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में आपको बत्तीस सीटें देखने को मिलेंगी, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में एक सीट आपको देखने को मिलेगी। तो सिक्किम इसमें लगाएंगे आप लोग। महात्मा गांधी किसे राजनीतिक गुरु मानते थे? श्री नारायण गुरु, बाल गंगाधर तिलक को, गोपाल कृष्ण गोखले को। तो इसमें याद रखिए गोपाल कृष्ण गोखले होंगे। और आपको मालूम होगा कि महात्मा गांधी के बारे में बात कर रहे हैं, तो राष्ट्रपिता के बारे में बात कर रहे हैं। और आप देखिए जब वो भारत लौटे और कहते हैं कि इन्हीं के कहने पर भारत आए थे वो, और उसके बाद पूरे भारत की यात्रा करने का सुझाव गोपाल कृष्ण गोखले ने ही दिया था। क्योंकि आप देखिए उससे पहले महात्मा गांधी को कोई नहीं जानता था। वो आपकी बात आप देखते हैं कि चंपारण जाते हैं, वहाँ जिस तरह से आंदोलन करते हैं, उस आंदोलन में भाग लेते हैं और अपना सत्याग्रह शुरू करते हैं, वहाँ से महात्मा गांधी को लोग जानना शुरू करते हैं। तो ये सुझाव किसका था? गोपाल कृष्ण का गोखले का। इन्हें वो राजनीतिक गुरु भी मानते थे। तो इसमें आप देखेंगे पहले में आपका सिंधु शब्द होगा, से होगा, सी होगा, दूसरे में आप देखेंगे बी होगा और तीसरे में आपका सी होगा। ठीक है। और कल की अगर हम लोग विजेताओं की बात करें, कल के क्विज ग्यारह के सही जवाब बी, पहले में बी, दूसरे में ए और तीसरे में सी। कुणाल शाह, निर्मला मेहता, ऋचा, सुशील भगत और सोनाली शर्मा। और वैसे भी आपको बता दूं कि देखिए इसमें भाग लेने से कोई आपका जा तो कुछ रहा नहीं है और आपको जनरल नॉलेज की जानकारी भी बढ़ रही है। इस तरह के क्वेश्चंस आप देखिए मिल रहे हैं आपको। और अगर आप लोग किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि आप लोगों के और क्वेश्चंस सही हो रहे हैं, क्योंकि आप देखते हैं कि इस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है कई बार। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए और इस प्रतियोगिता में भाग लेते रहिए। हम लोग कल फिर मिलेंगे और कल जो क्वेश्चंस रहेंगे उनके आंसर देखेंगे और आज के जो विजेता रहेंगे उन्हें हम लोग कल ज़रूर देखेंगे। ठीक है।